नागौर जिले में panchayat chunav 2020 को लेकर मेड़ता में भाजपा नेताओं ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इसमें प्रदेश महामंत्री और राजसमंद सांसद दिया कुमारी और प्रदेश उपाध्यक्ष माधोराम चौधरी के 21 नवंबर को होने वाले दौरे को लेकर जानकारी दी गई। प्रेस कॉन्फ्रेंस में भाजपा जिला महामंत्री लीलाधर सोनी ने मेड़ता पंचायत समिति की 35 सीटों पर पाँच जिला परिषद सदस्य में भाजपा के विजय होने का दावा किया। सोनी ने भाजपा का प्रधान बनाने का भी दावा किया। गौरतलब है कि मेड़ता पंचायत समिति के 35 वार्डों के लिए मतदान 27 नवंबर को होगा। इस अवसर पर युवा भाजपा नेता और वार्ड 29 के प्रत्याशी संदीप चौधरी ने केंद्र की मोदी सरकार के कार्यों को लेकर जनता में जाने और वोट मांगने की बात कही। इस आधार पर मेड़ता पंचायत समिति और नागौर जिला परिषद में भाजपा के बहुमत का भी दावा किया।
मोदी जी के नेतृत्व में जो पार्टी को मजबूत हुई है, किसानों के खातों में सत्तर सालों में ऐसा जो कभी नहीं हुआ है, पहली बार पैसे आए हैं, गरीबों के घर में चूल्हे आए हैं और मकान बने हैं। जो विकास हमारे देश में हुआ है वो आज तक सत्तर सालों में नहीं हो पाया है। हाँ, भारतीय जनता पार्टी मजबूती के साथ पंचायत समिति चुनाव लड़ने जा रही है और जिला परिषद के, और पार्टी मजबूती से चुनाव जीतेगी।
बड़ी पादों में अपना कार्यक्रम प्रारंभ करेगी। उसके पश्चात रिया जसनगर होते हुए मेड़ता के क्षेत्र के इंदावड़ गांव में एक बजे सभा को संबोधित करेगी। इसी तरह से आगे नोखा चादावता और मेड़ता रोड और डांगावास में उनका कार्यक्रम रहेगा। जिला परिषद के हमारे जो वार्ड है, वार्ड संख्या छः, वार्ड संख्या सात और वार्ड संख्या बारह और तेरह में उनका विशेष कार्यक्रम रहेगा।